Colon cancer बड़ी आंत का एक कैंसर है। ये अनुमान है कि हर 20 में से एक व्यक्ति को colon cancer होने की संभावना है। अच्छी बात है कि colon cancer का ट्रीटमेंट अवेलेबल है और इसका क्योर किया जा सकता है। Colon Cancer का जो ट्रीटमेंट है एक टीम मिलकर करती है। आज हमारी टीम colon cancer के मेन इश्यूज को डिस्कस करेगी। मैं Dr Vikas Singla हूँ, मैं एक Gastroenterologist हूँ। मेरा रोल है colon cancer को डायग्नोज करना।
नमस्कार, मैं डॉक्टर nikhil agrawal हूँ। मैं एक जीआई ऑन्को सर्जन हूँ। मैं colon cancer का ऑपरेशन करता हूँ।
नमस्कार, और मैं डॉक्टर bhuvan chugh, एक मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट। जब किसी पेशेंट की surgery हो जाती है, उसके बाद का जो ट्रीटमेंट होता है और जो फॉलोअप होता है, उसके बारे में मैं बात।
आइए अब जानते हैं कि colon cancer के Symptoms क्या होते हैं। Colon Cancer का जो सबसे मेन सिम्टम है वो है स्टूल में ब्लड आना। यदि कैंसर कोलोन के लेफ्ट साइड में है तो स्टूल में लाल रंग का ब्लड आ सकता है। यदि ये कैंसर कोलोन के राइट साइड में है तो कई बार ये ब्लड नज़र नहीं आता है और जब हम टेस्ट करवाते हैं तभी ये टेस्ट पॉजिटिव आता है। तो इस कंडीशन को जानने के लिए हम एक टेस्ट करवाते हैं स्टूल फॉर ऑकल्ट ब्लड। यदि stool for occult blood positive है तो इसका मतलब है कि पेशेंट को colon cancer की संभावना हो सकती है। Colon Cancer का अगला सिम्टम है पेट के निचले हिस्से में दर्द होना। यदि इस कैंसर का साइज बढ़ गया है तो मरीज को नाभि के नीचे पेट में दर्द हो सकता है। Colon Cancer का अगला सिम्टम होता है थकान हो जाना। यदि स्टूल में ब्लड लगातार आ रहा है तो ऐसे मरीजों में हीमोग्लोबिन कम हो जाता है और मरीज को थकान हो सकती है। इसके अलावा मरीज को भूख कम लगती है और उनका वजन भी कम हो सकता है। Colon Cancer का एक और सिम्टम है ऑल्टर्ड बावल हैबिट्स। मरीज को या तो कॉन्स्टिपेशन हो सकता है या डायरिया भी हो सकता है। ये सभी जो Symptoms हैं ये colon cancer के लिए स्पेसिफिक नहीं है, ये बाकी बीमारियों के अंदर भी ऐसे सिम्टम हो सकते हैं। एक बार colon cancer सस्पेक्ट करने के बाद हम मरीज के कुछ टेस्ट करते हैं ताकि diagnosis को कंफर्म किया जा सके। हम कुछ Blood test करवाते हैं और एक स्पेशल टेस्ट जिसे हम Colonoscopy बोलते हैं वो करवाते हैं। Colonoscopy के लिए एक दिन पहले हम मरीज को कुछ दवाइयाँ पिलाते हैं जिससे कि मरीज का पेट साफ हो जाता है और Colonoscopy को परफॉर्म किया जाता है। यहाँ मैं स्पष्ट करना चाहूँगा, Colonoscopy एक पेनलेस टेस्ट है। Colonoscopy के पहले हम मरीज को नींद का इंजेक्शन देते हैं और मरीज के सोने के बाद ही हम Colonoscopy करते हैं। यदि हमें Colonoscopy के दौरान कैंसर का डाउट होता है तो हम diagnosis को कंफर्म करने के लिए biopsy लेते हैं। Colonoscopy के दौरान ली गई biopsy बिल्कुल सेफ है, इससे कैंसर नहीं फैलता है। Biopsy सैंपल को microscope के अंदर देखा जाता है और बीमारी को कंफर्म किया जाता है। Colonoscopy के दौरान हमें कई बार पोलिप मिलते हैं। उस पोलिप को हम Colonoscopy के दौरान स्टडी कर सकते हैं।
और यदि हमें लगता है कि ये Tumor वाला पोलिप है उसे हम Colonoscopy के दौरान निकाल सकते हैं।
Colon cancer की diagnosis के बाद नेक्स्ट स्टेप्स होते हैं Staging और ट्रीटमेंट प्लानिंग। Staging के लिए हम जनरली Blood test करते हैं और CT scan करते हैं। CT scan पेट का और बाकी शरीर का यानी चेस्ट का करते हैं। उसमें हम ये देखते हैं कि जो कोलन का कैंसर है वो अभी अपनी जगह लिमिटेड है या कहीं और फैल गया है, जैसे कि लिवर में या लंग में। और अगर अपनी जगह लिमिटेड है तो कितना बड़ा है, एडवांस्ड है या छोटा सा है। एक बार ये चीज़ें डिसाइड करने के बाद CT scan पे हम ट्रीटमेंट प्लान बनाते हैं। अगर colon cancer अपनी जगह लिमिटेड होता है तो इसका इलाज surgery द्वारा किया जाता है। इसमें जो surgery होती है उसमें कोलन का जो हिस्सा जिसमें कैंसर है उसको आसपास के हेल्दी टिश्यू तक और उसके आसपास जितने लिम्फ नोड्स होते हैं उसके साथ निकाल दिया जाता है और उसके आगे और पीछे की आंत को जोड़ दिया जाता है आपस में। तो पहले ये वाला ऑपरेशन हम ओपन पद्धति से करते थे जिसमें कि बड़ा चीरा लगता था। अब यही ऑपरेशन लैप्रोस्कोपिक या रोबोटिक पद्धति से होता है। इसमें हम कुछ छोटे छेद करके और दूरबीन द्वारा ये ऑपरेशन करते हैं। इससे रिकवरी काफ़ी जल्दी होती है और मरीज वक्त पे छुट्टी हो जाते हैं चार पाँच दिनों में और अपने काम पे जल्दी जा सकते हैं। रेक्टल कैंसर में थोड़ा सा ट्रीटमेंट डिफरेंट होता है। इसमें हम पहले chemotherapy और रेडियोथेरेपी देते हैं और उसके बाद surgery करते हैं। ये जो कोलन हम निकालते हैं इसको फिर हम biopsy के लिए भेजते हैं जिससे हमें फाइनल स्टेज पता चलती है।
एक बार जब पेशेंट की surgery हो चुकी होती है तो उसकी जो हिस्टोपैथोलॉजी रिपोर्ट है वो डिटेल में पढ़ी जाती है। उसका कारण यह है कि जो पेशेंट का कंसर्न होता है कि कहीं ये बीमारी मुझे वापस तो दोबारा नहीं आ जाएगी, इस कारणवश पेशेंट को chemotherapy दी जाती है। अगर पेशेंट की हिस्टोपैथोलॉजी रिपोर्ट के अंदर ये देखा जाता है कि जो उसका Tumor है वो थोड़ा सा एडवांस था, तो उसके अंदर chemotherapy का चयन किया जाता है। ये chemotherapy यूजली तीन से छः महीने चलती है, जो हर दो हफ्ते में दी जाती है। ये chemotherapy नस के द्वारा दी जाती है और इसका कारण ये होता है कि ये जो बीमारी की जो रेकरेंस है इसको ये कम करती है। इस chemotherapy के थोड़े से साइड इफेक्ट होते हैं जो कि समझने होते हैं आपको। जब आप किसी भी ऑन्कोलॉजिस्ट से या मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट से बात करते हैं तो वो आपको इन जो साइड इफेक्ट्स हैं ये एक्सप्लेन करता है। एक बार जब आपकी chemotherapy खत्म हो जाती है तो आप एक फॉलोअप प्लान पे जाते हैं, जिसमें कि आप अगले पाँच साल तक रेगुलरली फॉलो अप करते हैं अपने डॉक्टर के साथ। इस फॉलोअप में आपके रूटीनली CT scan होते हैं, कोलोनोस्कोपीज होती हैं, ये देखने के लिए कि कहीं ये बीमारी वापस तो नहीं आ रही है। खुदा ना खास्ता कभी बीमारी वापस आ भी जाए तब भी इसका पूर्ण ट्रीटमेंट पॉसिबल है, पूर्ण क्योर पॉसिबल है।
जो रेक्टल कैंसर्स होते हैं, जो कि बड़ी आंत का निचला भाग होता है, उस कैंसर्स में कभी-कभी ये भी किया जाता है कि आपको surgery से पहले chemotherapy दी जाए और रेडियोथेरेपी दी जाए। उसका कारण ये होता है कि उस बीमारी की रिकरेंस को काफ़ी कम करता है। ये भी देखा गया है कि पेशेंट्स को कई बार एडवांस्ड मेटास्टेटिक कैंसर पाया जाता है, जो कि खून में फैल चुका होता है। ऐसे मरीजों को भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आज की दुनिया में कुछ ऐसे ड्रग्स अवेलेबल हैं जो कि इस फैले हुए कैंसर को भी काफ़ी अच्छी तरह पकड़ सकते हैं और कंट्रोल कर सकते हैं। इसमें जो नए ड्रग्स हैं, जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ हैं, जो इम्यूनोथेरेपीज़ हैं, इन सब का उसमें चयन किया जाता है, इन सबको उसमें यूज़ किया जाता है और काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्सेज देखे जाते हैं। ओवरऑल जो कोलोन और रेक्टल कैंसर्स है, अपने आप में जब ये लोकल होते हैं तो ये पूर्ण इलाज इनका संभव होता है, और अगर ये मेटास्टैटिक भी हों तब भी एक अच्छी क्वालिटी ऑफ लाइफ और क्वांटिटी ऑफ लाइफ देना संभव रहता है।
आज हमने समझा colon cancer के क्या Symptoms हैं, इसे डायग्नोस कैसे करते हैं और इसका क्या ट्रीटमेंट है। यदि किसी व्यक्ति को colon cancer है तो उसे डरने की ज़रूरत नहीं है, इसका ट्रीटमेंट संभव है। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। धन्यवाद।